मातर 60 रुप किलो आपको यह मशीन है वह मिलने वालिया से argue किलो में लेजाओ असी रुप किंयल तोल के कार का एंजन मिलेगा शलो यह जो आख यह 50 रुप किलो यह 50 रुप तो आज आपके लिए लेकर आएं वही बोर वाले इंजन एक स्लेंडर इंजन बोलती हैं यह लेकर आएं तो आज इनका बताएंगे वही प्राइज बिल्कुल सस्ते रेट के अंदर आपको यह मिल रहे हैं इसारे के सादक्स त्यारें त्यारें रकष भाई तो बईसाब अगर इनके प्राईज की बात करें तो प्राइज यह 1,112 रूपरास क्या है promo कॉन cancer इसाचर यहां तो इनका क्या प्राइज रखते हो आप है असी रुपे किलो तोल के गाड़ी का हिंजन मिल रहा है भाई असी रुपे तोल पे यह जो मशीने पड़ी है यहां पर यह क्या रेट मिलेंगी मतЭर् रुपे किलो आपको यह मशीने वो मिलने वाली है काफी सारा स्टोक वो इनके पास पढ़ है अंदर पढ़ है यह पूरा का पूरा से सैक्षेटी दे दोगे साट रुपे किलो की असाब सें अच्छा जी और यह जो जोडियां पडही है घर वाली यह 50 रुपे किलो सेलेकर साथ रुपे किलो मैं ले जाओ बाई साथ रूपे किलो में लेजा नहीं बन वाते हैं शों सोν रूपे किलो ले रहे हैं इंका जोडी देखो भाई कितनी प्यारी जोडी ए ने कोई जर लगा है ने कोई और पूरी एवी पहले के टाइम की बनाई हुई यह ना यह पूरी एवी जोड़ी है बाई क्या रेट बताया दुवारा बता दुए पचास रुपए से और इन तो तो शरुवाध करते हैं वह ईंजन तो इंजन्द वह दिखाई ले कोई कोई प्रोबलम आजाए तो एक बार चुल आने चेक करने तक की गारेंटिए इनका क्या प्राइज रखते हो यह नॉर्मल पुली सतर रुपे किलो है अच्छा जी और यह जो दो फाड़ वाड़ी इस तरीके की है यह सी रुपे किलो मिलेगी आपको और जो यह सिंगल है यह मिलेगी सतर रुपे किलो किलो के हिसाब से बाति की आप यहाँ पे आ जाना और उसके बाद में हो जाएगा और यह लो यह लोड़ी यह जोड़ी हो लेके और 600 रुपे तक की यह मिल जाएगी आपको भई लकड़ी कौन सी है यह टाली टाली की लकड़ी सिस्सम बोलते हैं वो और यह इस साइड भी जोड़ी है पड़ी इनका क्या प्राइज रखते हो यह पत्चीसों से लेकर च्यार जार रुपे के बीच में आप आओ यहां श्रीक का तो स्टोक का भी बढ़ा है यह भीविका हुए क्या भाईया गाड़ी और यह जैटाइक ही पाइप पिच्शासी रूपे किल्व यह बहुत काम की चीज है ना और यह एंगले बगेरा पड़ी है यह लोई वाली पचास रूपे किल्लों एंगल पाइप अच्या नटो वाली यह जो ऐ है यह 50 रूपए किलो पीडियो तक मिल जाएगा और यह जो पाइपे बगेरा पड़ी है यह यह पुर्वाइं यह भी पचास रूपह पाड़ी एक किलो की हिसाफ से मिल जाएगी और तो वैज दोस्तों केसी लगी आपको यह वीडियो कमेंट करके जरूर बताना है